अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है plane of symmetry. Plane of symmetry क्या होता है? Plane of symmetry में जो होता है इसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं Plane of Symmetry को, ठीक है। और हमारे पास Plane of Symmetry जो होते हैं तीन तरह के होते हैं, सिग्मा we, sigma H और सिग्मा डी। सिग्मा we जो होता है वो होता है Vertical Plane of Symmetry, ठीक है। यानी कि ये जो होता है ना हमारा सिग्मा we, ये अलॉन्ग द प्रिंसिपल एक्सिस होता है, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि जहाँ पे सी एन में एन की वैल्यू मैक्सिमम होती है उसे हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो सिग्मा we है वो along the principal axis exist करता है, यानी हमारे पास सिग्मा we vertical, यानी बिल्कुल ऐसे अलॉन्ग द प्रिंसिपल एक्सिस जो एग्जिस्ट करेगा हमारा Plane of Symmetry, उसे हम कहेंगे sigma V. Plane of symmetry में क्या है कि अगर मैं अलॉन्ग द प्रिंसिपल एक्सिस किसी भी मॉलिक्यूल को काटूँ तो काटने के बाद मेरे पास बिल्कुल आ, क्या हो कि दोनों जो हाफ हाफ साइड्स हैं एक दूसरे का मिरर इमेज हो, ठीक है। लाइक अगर मैं वाटर की बात करूँ तो वाटर का मेरा स्ट्रक्चर कैसा था? वाटर का जो मेरा स्ट्रक्चर है वो है बिल्कुल ऐसा, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो है ये है मेरा वाटर का स्ट्रक्चर, ठीक है। अब ये देखिए कि वाटर के स्ट्रक्चर में अगर मैं इसमें हमने प्रिंसिपल axis of रोटेशन कौन सा देखा था, हमारा प्रिंसिपल axis of रोटेशन ये वाला था, ठीक है, ये वाला। कि अगर मैं इसको कै, कैसे घुमाता हूँ कि अगर मैं हमारे वाटर मॉलिक्यूल को यहाँ से पकड़ के घुमाता हूँ वाटर मॉलिक्यूल को, तो क्या होगा, ये बिल्कुल मेरे पास इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आती थी और ये था मेरे पास कौन सा था, ये मेरे पास सी टू एग्जिस्ट करता था वाटर मॉलिक्यूल में, ठीक है। तो मेरा प्रिंसिपल axis of रोटेशन कौन सा था, मेरा प्रिंसिपल axis of रोटेशन ये वाला था, ठीक है, ये वाला मेरा प्रिंसिपल axis of रोटेशन था, ठीक है। अब मैं क्या करूँ कि अगर मैं इसके अलॉन्ग प्लेन पास करूँ, ठीक है, अगर मैं इसके अलॉन्ग ऐसे प्लेन पास करता हूँ, ऐसे मैं प्लेन पास करता हूँ, ठीक है, तो क्या होगा कि ये वाली जो मेरा ऑक्सीजन एटम होगा ये आधा आधा कट जाएगा ना, आधा एटम इधर आ जाएगा, आधा एटम इधर आ जाएगा। इसी तरह मेरे पास चीज़ ये है, इसका बिल्कुल मिरर इमेज, यानी अगर मैं शीशा रखता हूँ यहाँ पे, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे शीशा रखता हूँ तो क्या होगा, इस इसके इस आधे की रिफ्लेक्शन इधर आएगी और इस एटम की रिफ्लेक्शन मुझे इस साइड पे मिलेगी। तो मैं क्या कहूँगा, मेरे पास वाटर में सिग्मा we, एक सिग्मा we exist करता है, बिल्कुल ऐसे सिग्मा we exist करता है, ठीक है। अगर मैं इसको ऐसे रखूँ, ठीक है, ऐसे रखने के बाद मैंने देखा कि मेरे पास axis of रोटेशन कौन सा था, ये वाला मेरा axis of रोटेशन था ना, ये ऐसे जो था मेरा axis of rotation था, ठीक है। तो अगर मैं इसके अलॉन्ग ऐसे प्लेन पास कर रहा हूँ, ठीक है, तो मेरा ये वाला एटम जो है ऑक्सीजन वाला दरमियान से कट रहा है और ये वाला जो है बिल्कुल मिरर इमेज किसका है, दूसरे वाले एटम का मिरर इमेज है, ठीक है। अब ऐसे अगर मैं काट रहा हूँ तो मेरे पास सिग्मा we exist कर रहा है और मेरे पास एक और भी सिग्मा we exist कर रहा है। वो कैसे है कि अगर मैं इसको ऐसे काटता हूँ, वाटर मॉलिक्यूल को अगर मैं ऐसे काटता हूँ तो मेरे पास तब भी एक सिग्मा we exist कर रहा है। कैसे एग्जिस्ट कर रहा है कि जब मैं इसको ऐसे काटूंगा तो क्या होगा कि जो ये वाला एटम है ये भी आधा आधा हो जाएगा, ये वाला एटम भी आधा आधा हो जाएगा और ये वाला एटम जो है ये भी आधा आधा हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे पास एक जो सिग्मा we है वो ऐसे भी एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये था हमारा सिग्मा we का कॉन्सेप्ट कि हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग जो मैं प्लेन गुजारता हूँ उसे मैं सिग्मा we कहता हूँ, ठीक है। अब सिग्मा we मैं आपको एक और मॉलिक्यूल में भी दिखा देता हूँ कि हमारे पास जो था, जिस तरह हमने एक मॉलिक्यूल लिया था XeCl4, ठीक है, हमारे पास वो था XeCl4, ठीक है। हमारे पास XeCl4 की शेप बिल्कुल ऐसी थी। अब ये देखें कि हमारे पास जो XeCl4 molecule था, इसमें हमारा प्रिंसिपल axis of rotation कौन सा था, हमारा प्रिंसिपल axis of rotation ये वाला था, हमारा प्रिंसिपल axis of rotation, ठीक है। तो हमारे, हमने यहाँ पे प्रिंसिपल axis of rotation देखा था और हमारे पास प्रिंसिपल axis of rotation कौन सा था, सी फोर एक्सिस हमारा इसमें प्रिंसिपल axis of rotation है, ठीक है। और हमारे पास जो C four axis of rotation है वो यहाँ पे हमारा प्रिंसिपल एक्सिस और ये है। और मैं इसके अलोंग अगर मैं यहाँ से ऐसे सिग्मा we पास करता हूँ, ऐसे सिग्मा we पास करता हूँ, ठीक है, यानी कि मैं अगर इसमें से ऐसे सिग्मा we पास करता हूँ, एक प्लेन पास करता हूँ यहाँ से, तो क्या होगा, मेरे ये वाले जो दो एटम है दरमियान वाला जो मेरा एक्स ई वाला एटम है ये कट जाएगा, ठीक है, ये वाला एटम भी कट जाएगा, ये वाला एटम जो है ये इसकी बिल्कुल मिरर इमेज मुझे यहाँ पे मिलेगी, इस एटम की बिल्कुल मिरर इमेज मुझे यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। अगर यानी कि मैं दरमियान से प्लेन पास करता हूँ तो मुझे हर एटम की दूसरी तरफ मिरर इमेज मिल रही है, इस एटम की दूसरी तरफ मिरर इमेज मिल रही है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से प्लेन पास करता हूँ, ठीक है, तो मुझे क्या मिलेगा, इस एटम की मिरर इमेज उस तरफ मिलेगी, इस एटम की मिरर इमेज उस तरफ मिलेगी मुझे, ठीक है। तो मेरे पास सिग्मा we एक तो ऐसे एग्जिस्ट कर गया और दूसरा मेरा सिग्मा we ऐसे एग्जिस्ट कर गया। इसके अलावा भी इसमें सिग्मा we कौन से एग्जिस्ट कर रहे हैं कि अगर मैं इसको ऐसे काटता हूँ, इस मॉलिक्यूल को अगर मैं, इस कंपाउंड को अगर मैं ऐसे काटता हूँ तो मेरे पास क्या होता है कि इसकी मिरर इमेज उधर बन जाती है और ये वाले सारे आधे आधे हो जाते हैं, ठीक है। तो एक तो मेरा सिग्मा we ये भी हो गया, इसी तरह मेरा सिग्मा we एक ये भी है कि इसकी मिरर इमेज मुझे उधर मिली है और ये दरमियान वाले सारे आधे आधे हो जाते हैं, ठीक है। तो मेरे पास अब कितने सिग्मा वीज़ हो गए टोटल, मेरे पास ये एक सिग्मा we, ठीक है, ये दूसरा सिग्मा we, ये तीसरा सिग्मा we और ये चौथा सिग्मा we. तो मेरे पास टोटल चार सिग्मा वीज़ आ रहे हैं यहाँ पे। तो अब ये था हमारा सिग्मा we का कॉन्सेप्ट। अब सिग्मा we का मैं आपको शॉर्टकट ट्रिक बताता हूँ कि हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास या तो जो होता है ना, हमारे पास सी एन अगर है, हमारे पास जो भी है, एन हमारा जो है वो है, अ, प्रिंसिपल axis of rotation वाला, तो हमारे पास यहाँ तो इसमें क्या होंगे, ज़ीरो सिग्मा वीज़ होंगे, ठीक है, या तो इसमें क्या होंगे, ज़ीरो सिग्मा वीज़ होंगे, यानी मैंने यानी, यानी कि इसमें या तो सिग्मा we exist ही नहीं करेगा, या फिर अगर करेगा तो कितने सिग्मा we exist करेंगे इसमें, इसमें N C N sigma V's exist करेंगे, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अगर मैं सी टू लेता हूँ, सी टू में यहाँ तो एक भी सिग्मा we exist नहीं करेगा, ठीक है, या फिर अगर सी टू में सिग्मा we exist करता है तो उसमें दो सिग्मा we exist कर रहे होंगे। इसी तरह सी थ्री की बात करें, सी थ्री में यहाँ तो कोई भी सिग्मा we exist नहीं करता, और अगर कर रहे होंगे तो हमारे पास कितने, अ, सिग्मा we exist कर रहे होंगे, तीन सिग्मा we exist कर रहे होंगे। अब मैं सी टू की आपको यहाँ से एग्जाम्पल देता हूँ कि हमने जब वाटर मॉलिक्यूल देखा, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल में हमारे पास क्या एग्जिस्ट करता था, सी टू एग्जिस्ट करता था ना, तो हमने देखा कि हमारे पास जो सिग्मा we है कहाँ कहाँ से एग्जिस्ट करता था, एक सिग्मा we हमारे पास यहाँ से एग्जिस्ट कर रहा था, ठीक है, मतलब कि अगर मैं इसको क्या करता हूँ, इसको मैं यहाँ से ऐसे काट देता हूँ, एक सिग्मा we यहाँ से एग्जिस्ट करता था और दूसरा सिग्मा we मेरे पास यहाँ से एग्जिस्ट करता था, ठीक है, तो हमारा सी टू वाला हो गया। अब मैं इसी तरह आपको सी फोर की बात करूँ, हमारे पास सी फोर है तो सी फोर में क्या होगा, या तो फोर सिग्मा we होंगे या तो कोई भी सिग्मा we नहीं होगा। तो मैं यहाँ से अब आपको बताता हूँ सिग्मा we का कि सिग्मा we हमारे पास यहाँ पर कैसे होगा।
कि हमारे पास फोर सिग्मा वी थे ना यहाँ पे, एक ऐसा सिग्मा वी था, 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 ठीक है। तो हमें यहाँ से भी देख लिया कि हमारे पास ये सी फोर था और सी फोर के साथ हमारे पास यहाँ पे फोर सिग्मा वीज अवेलेबल थे, ठीक है। ये था आपका सिग्मा वी का कॉन्सेप्ट। अब हम चलते हैं सिग्मा एच की तरफ। सिग्मा एच जो होता है वो होता है हमारा हॉरिजॉन्टल या परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस, ऐसा प्लेन जो हॉरिजॉन्टली पास करता है या perpendicular to principal axis pass करता है, ठीक है। मैं वापस आपके पास इनिशियल वो वाला वाटर मॉलिक्यूल लेता हूँ कि वाटर मॉलिक्यूल जो था मेरा वो कैसा था। वाटर मॉलिक्यूल मेरा ऐसा होता है, ठीक है। तो अब इसमें मैंने क्या किया कि मेरे पास यहाँ पे जो प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन था वो कौन सा था मेरा वाटर मॉलिक्यूल में प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन, वो था मेरा ये वाला जो था ना मेरा प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन था वाटर मॉलिक्यूल में ना, ठीक है। तो अब मैंने क्या करना है, इस वाले प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन पे मैं क्या करता हूँ कि इसके परपेंडिकुलर प्लेन पास करता हूँ, ऐसे प्लेन पास करता हूँ परपेंडिकुलर, यानी कि मैंने क्या किया, मैंने ऐसे परपेंडिकुलर प्लेन पास किया, ठीक है। जब मैंने ऐसे परपेंडिकुलर प्लेन पास किया तो क्या होगा, इसकी रिफ्लेक्शन मुझे ऊपर मिलेगी, इसकी रिफ्लेक्शन मुझे ऊपर मिलेगी, लेकिन हमारा इनिशियल मॉलिक्यूल तो बिल्कुल नीचे को था, जो हमारा रिफ्लेक्शन के बाद ऑब्टेन हुआ है वो कैसा होगा, रिफ्लेक्शन के बाद हमें ऐसा मॉलिक्यूल ऑब्टेन हो रहा होगा, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता, हमारे पास यहाँ पर जो है सिग्मा एच एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। अगली बात मैं करता हूँ अगले मॉलिक्यूल की। अगले मॉलिक्यूल की अगर मैं बात करता हूँ कि मैं लेता हूँ वही वाला X E F, X C F four या X C C L four अगर मैं मॉलिक्यूल लेता हूँ ये वाला, ठीक है। इसमें हमने देखा कि हमारा प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन क्या था, प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन ये वाला था जिसमें हमारा सी फोर जो था वो प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन था, ठीक है। अब मैं इसके परपेंडिकुलर प्लेन पास करता हूँ, ठीक है। इसके परपेंडिकुलर अगर मैं प्लेन पास करता हूँ तो क्या होगा, जो ये मेरे सारे एटम है दरमियान से हाफ हाफ कट जाएंगे, मेरे सारे एटम दरमियान से हाफ हाफ कट जाएंगे ना। या अगर मैंने, यानी कि मेरा जो प्रिंसिपल Axis ऑफ रोटेशन था इसके परपेंडिकुलर अगर मैं प्लेन पास करता हूँ तो मेरे ये वाले, ये वाला एटम, ये वाला एटम, ये वाला एटम, ये, ये सारे एटम दरमियान से हाफ हाफ कट जाएंगे और बिल्कुल मुझे मिरर इमेज मिल जाएगी, ठीक है। यानी हाफ एटम ऊपर हाफ एटम नीचे रह जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर मैं ऐसे ये देखें ना, ये प्लेन से काटूंगा इसको दरमियान से ऐसे, यानी कि ये मेरा सी फोर ऐसे एग्जिस्ट करता है, सी फोर ऐसे एग्जिस्ट करता है, तो मैं इसको ऐसे काट दूंगा तो मेरे बिल्कुल जो हो जाएंगे सारे एटम्स दरमियान से आधे आधे कट जाएंगे और मेरे पास यहाँ पर क्या होगा, सिग्मा एच एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। अब मैं आपको अगर एग्जाम्पल दूँ BF3 की, अब देखें कि मेरे पास जो BF3 होता है उसकी शेप कैसी होती है, बिल्कुल ऐसी होती है जो होती है ट्राइगोनल प्लेनर शेप। अब ट्राइगोनल प्लेनर शेप में मैं क्या, इसमें हमारे पास Axis ऑफ रोटेशन ये वाला हमारा C three main axis of rotation होता है। अगर मैं इसके परपेंडिकुलर प्लेन पास करता हूँ तो मेरा जो BF3 है इसके सारे एटम दरमियान से आधे आधे कट जाएँ, तो इसमें भी हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो हमारे पास हमने देखा कि हमारे पास यहाँ पे भी सिग्मा एच एग्जिस्ट कर रहा है।
तो ये था हमारा लेक्चर नंबर फोर Symmetry का। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you and अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।